नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं भारत चीन का जो एक युद्ध हुआ था 1962 में। बहुत सारे हीरो थे उस युद्ध में हमारे देश के। उन बहुत सारे हीरो में से एक थे राइफलमैन जसवंत सिंह रावत। उनकी कहानी जो है आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ये जो उनकी कहानी है अभी चर्चा में क्यों आई, उसका भी रीज़न है क्योंकि इनके नाम पर जो किसी चीज़ का नाम था उसका बदल कर मतलब जसवंत सिंह Jaswantgarh रखा गया है। अभी वो भी हम जानेंगे, बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में, बहुत सारी चीज़ों को आपको जानने को मिलेगा। साथ ही साथ वीडियो की जो पीडीएफ है उसके बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, एक लैंसडाउन छावनी बोर्ड ने, अब ये जगह कहाँ पर है इसको भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये लैंसडाउन है, डाउन गलत लिखा गया। लैंसडाउन छावनी बोर्ड ने चीन के साथ उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में नायकों में से जो बहुत सारे जो हीरो थे उनमें से एक जो Maha Vir Chakra प्राप्त राइफलमैन जसवंत सिंह रावत के नाम पर जो Delhi से दो सौ अस्सी किलोमीटर दूर Uttarakhand में एक बहुत यूनिक सा hill station है, उसका नाम बदल कर क्या कर दिया गया, Jaswantgarh करने का भी निर्णय लिया गया और बहुत जल्द ये चेंज भी हो जाएगा। जसवंत सिंह रावत कौन थे? ये 19 साल की एज में इन्होंने Indian Army को ज्वाइन किया था और ये उस वक्त वो टाइम था जब India और चाइना का युद्ध जो है वो स्टार्ट होने की कगार पर ही था। फोर्थ बटालियन थे गढ़वाल राइफल में से ये, और इन्होंने जो चाइनीज़ मशीन जो थी, चाइनीज़ मीडियम मशीन गन जो थी, उनके ऊपर कब्जा किया। बहत्तर घंटों तक, बहत्तर घंटों तक इन्होंने मतलब एक तरीके से चीन को, चीन की सेना को रोक कर रखा था और तीन सौ सैनिक जो हैं कहा जाता है कि उस वक्त मारे गए थे। अब यहाँ पर कुछ न्यूज़पेपर हैं, उनके अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूँ। मैंने, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं अपनी तरफ से कोई कहानी बनाकर बोल रहा हूँ। वैसे भी इन वीरों की कहानी हर एक इंसान को सुनाई जानी चाहिए भारतीय को, ताकि उनके अंदर देश की सुरक्षा करना या फिर देश के लिए जो कुर्बान हुए उनकी इज्जत करने का जो भाव है उनके मन में बढ़े। खैर, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब मैं आप लोगों को वो जगह दिखा देता हूँ। देखिए, ये रहा Uttarakhand. Uttarakhand में आप अगर जूम करते हैं तो आपको यहाँ पर लैंसडाउन जो है यहाँ पर दिखाई दिखाई देगा। ये रुड़की रहा यहाँ पर, ये लैंसडाउन रहा। यहाँ पर देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल तो जानते हैं ये लैंसडाउन जो है ये नाम कहाँ से है। ये लैंसडाउन पहले नाम नहीं हुआ करता था, यहाँ पर कालू डांडा जो है ये नाम हुआ करता था, उसका नाम बदलकर लैंसडाउन किया गया था। अब इसकी कहानी क्या है लैंसडाउन के नाम की चेंज करने की? एक लॉर्ड लैंसडाउन हुआ करता था, लॉर्ड तो क्या ही बोले इनको, लैंसडाउन हुआ करता था। इसका नाम था Henry Charles Keith Petty Fitz Maurice, Lansdowne के पांचवें मार्क्वेस, यानी fifth Marquess of Lansdowne. First of all तो ये जो एक टर्म लिखी गई है ना, मार्क्विस ऑफ लैंसडाउन, ये जो है एक तरीके से अमीरों का एक ग्रुप हुआ करता था यूके में, अमीरों का एक झुंड कह लो या ग्रुप कह लो हुआ करता था यूके में। उनके लिए एक पद बनाया गया था या फिर इनके उनके आ, उनको संबोधित करने के लिए, भाई ये इस ग्रुप में शामिल हैं, ये मार्क्विस ऑफ लैंसडाउन है, इस तरीके से बढ़ा चढ़ा के उनको बोला जाता था। और इस ग्रुप को जो है वो हेड किया करती थी एक फैमिली, बहुत सारी फैमिली हुआ करती थी इसके अंदर, बहुत सारे अमीर इसके अंदर हुआ करते थे। और इसको हेड किया करती थी ये पिट फ्रिज मॉरिस। पिट फ्रिज मॉरिस में से ये जो हेनरी चार्ल्स ये थे Keith, Henry Charles Keith, Pitt Fitzmaurice, ये इसके पांचवें एक तरीके से समझिए मार्क्विस ऑफ लैंसडाउन, यानी पांचवी संख्या पे आने वाले, इससे पहले चार और आ चुके थे इसी फैमिली से, ये पांचवा बंदा था। अब यहाँ पर ये एक ब्रिटिश राजनेता था। इसने क्या किया था, 1888 से अठारह सौ चौरानवे तक भारत का वॉइसरॉय के रूप में इसने काम भी किया था। और ये उस वक्त का दौर था अठारह सौ इक्यानवे में जब एंग्लो मणिपुर युद्ध भी हुआ था। और उस वक्त जो मणिपुरी जो हीरो थे वीर टिकेंद्रजीत और जनरल थंगल, उनको सार्वजनिक रूप से उस वक्त फांसी भी दी गई थी और बहुत सारे लोगों को काला पानी भी भेज दिया गया था। अब लैंसडाउन छावनी के जो आधिकारिक जो ऑफिशियल रिकॉर्ड है वो बताते हैं कि अठारह सौ छियासी में भारत में ब्रिटिश सेना के जो commander in chief field marshal sir F S Roberts ने सिफारिश की थी कि गढ़वालियों के लिए एक अलग से रेजिमेंट जो बनाई भी जाए। गढ़वाल राइफल्स के रंगरूटों को प्रशिक्षण देने के लिए छावनी और रेजिमेंटल सेंटर जो समुद्र तल से 6000 फीट की ऊंचाई पर कालोडुंडा के नाम से प्रसिद्ध या वन क्षेत्र में स्थित था। अब नई साइट को जो brigadier general J R Murray और जी ओ सी रोहिलखंड के द्वारा अप्रूव भी कर दिया गया था। अप्रूव करने के बाद 4 नवंबर अठारह सौ सतासी को इसे कालडुंडा के में यहाँ पर मूव भी कर दिया गया था पहली बटालियन को। अब 21 सितंबर 1890 में जो वायसराय का जो नाम था उनके नाम के ऊपर इस कालूडुंडा का नाम बदलकर क्या कर दिया गया, लैंसडाउन कर दिया गया। अब क्या है कि Jaswantgarh अब यहाँ पर पुकारा जाएगा, उनकी जो वीरता के कारण उनको जो Maha Vir Chakra मिला। अब जो अब बात करते हैं, देखिए राइफलमैन जसवंत सिंह, इन्होंने क्या किया, इनका क्या योगदान था, इनके बारे में अगर हम चर्चा करें तो देखिए सत्रह सौ बासठ में, सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बासठ में नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी जो अब अरुणाचल प्रदेश में, ये क्या होती है देखिए, ये रही नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी। अब यहाँ पर इसके अंदर यहाँ देखिए पूरी इमेज में एक ये मुझे जो मैप मिला ना, इसमें ये भारत ही है। आप सोचें कि ये मैप गलत दिखा दिए, भारत ही है, लेकिन क्या है कि ये पीओके जिसके ऊपर पाकिस्तान का कब्जा कर रखा है और ये अक्साई चीन है जिन्होंने चीन, चीन वालों ने कब्जा कर रखा है, है हमारा भारतीय। अब आ जाते हैं यहाँ पर। यहाँ पर क्या हुआ था, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी में इनको जब देखिए 19 साल की एज में इन्होंने जब जसवंत सिंह ने क्या किया था, 19 साल की एज में भारतीय सेना को जब ज्वाइन किया था, ट्रेनिंग होने के बाद इनको अरुणाचल प्रदेश में भेज दिया गया था। अब यहाँ पर ही जो है हमला हुआ था, हमला हुआ था तो नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर में ची, चीनी पीपल्स लिबरेशन Army, अब नुनरांग की लड़ाई में उनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही है। अब उन्होंने अपनी लड़ाई के दौरान जो अपने प्राणों का बलिदान दिया, उन्हीं के आधार पर इनको देश का जो सर्वोच्च दूसरा जो सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है Maha Vir Chakra से इनको मरणोपरांत जो है वो उससे सम्मानित किया गया था। अब जसवंत सिंह गढ़वाल राइफल की चौथी बटालियन में कार्यरत थे। जो ऑफिशियल रिकॉर्ड बताते हैं कि उनकी बटालियन ने दो चीनी पोजीशन को उनसे वापस भेज दिया था कि चीन जो है वो दो पोजीशन के ऊपर कब्जा करके बैठा था, लेकिन जसवंत सिंह की बटालियन ने क्या किया, इन दोनों पोजीशन के ऊपर अपना कब्जा कर लिया था। तीसरी पोजीशन के दौरान भी ये जा रहे थे। अब यहाँ पर क्या था, एक चीनी मीडियम मशीन गन थी। अब यहाँ इस पोजीशन को आप समझे ना, ये एक ऐसी पोजीशन के ऊपर थे चीनी चीनी जो लोग थे या चीनी Army जो थी, एक ऐसी पोजीशन पे थे कि भारतीय डिफेंस और जो भारतीय सैनिक थे, जो भारतीय पोजीशन थे, भारतीयों की जो पोजीशन थी, उनके ऊपर एकदम सटीक से गोलाबारी कर रही थी। अब इसको चुप कराना जरूरी था, तो जसवंत सिंह ने एकदम साइलेंसली इसके ऊपर कब्जा कर लिया। इनको कवरिंग फायर दी गई थी त्रिलोक सिंह नेगी और राइफलमैन गोपाल सिंह गोसाई के द्वारा, और इन कवरिंग फायर के चलते यहाँ पर एक ग्रेनेड फेंकने में सक्सेस हो जाते हैं और उन्होंने मध्यम मशीन गन को, यानी कि जो मीडियम मशीन गन है, उनको भी जब्त कर लिया था। अब यहाँ पर ये आप लोगों को बता चुका हूँ north front north east frontier क्या है। अब हालांकि लौटते समय गोसाई और नेगी की जान चली गई थी, शहीद हो चुके थे। जसवंत सिंह जो वो काफी ज्यादा गंभीर रूप से घायल भी हो चुके थे, लेकिन जो इन्होंने हथियारों के ऊपर कब्जा किया था वो वापस लाने में वो सफल हुए। जबकि बार बार चीनी हमलों के कारण देखिए जसवंत सिंह की कंपनी को पीछे हटना पड़ा, लेकिन अकेले जो राइफलमैन ने जसवंत सिंह राइफल जसवंत सिंह रावत जी थे, उन्होंने अपनी पोस्ट पर वो तैनात रहे। स्थानीय जो लोक कथाएं हैं, वहाँ की जो कहानियां कही जाती हैं कि उनकी प्रयासों में दो लड़कियों को भी शामिल किया गया था, जिसमें एक की जान चली जाती है, दूसरी को बंदी बना दिया जाता है। राइफलमैन जसवंत सिंह लगातार चीनी हमलों को रोकने में कामयाब रहे, जब तक कि उन्होंने अपनी चोटों के कारण अपना दम नहीं तोड़ दिया। तो देखिए यार, आप इस चीज को समझे ना, इसको फील करके देखिए कि एक इंसान जो है अपनी देश की सुरक्षा के लिए अपने प्राणों का बलिदान दे रहा है, उनको चोट लगी हुई है, और देखिए कितना उनके अंदर वो जज्बा चाहिए होता है कि मैं अपने देश की सुरक्षा के लिए अपने प्राणों का बलिदान भी दे दूंगा। ये ये जो चीज है ना, किसी भी आ, किसी भी चीज़ से आंकी नहीं जा सकती कि यार उनके अंदर इतनी आ, कहेंगे कि देशभक्ति थी, इन्होंने वो कहेंगे कि वो प्राइसलेस है। अब मैं वो चीज़ कह भी रहा हूँ तो मेरे हाथों के रोंगटे तक खड़े हो गए हैं। सोचिए उस चीज़ को आप फील करते हैं तो कितना ज़्यादा आपको ये महसूस होगा कि प्राणों का बलिदान दे देना अपने देखिए उनके परिवार में आप जानेंगे तो देखिए 19 साल की एज में, 19 साल की एज ही उन्होंने Indian Army को ज्वाइन किया था और उस एज के दौरान सिर्फ दो साल बाद ही जब उन्नीस सौ बासठ का जो युद्ध हुआ वहां पर वो शहीद हो जाते हैं। तो बहुत बड़ी बात होती है। इन सब चीज़ों को आपको अपने दिल के अंदर और बहुत सारे लोगों को बताना चाहिए, उनको प्रेरित करना चाहिए। हमारे जो शहीद जो लोग हैं, इन्होंने शहीद जो सिपाही हैं, उन्होंने अपने जानों का बलिदान दे दिया देश के लिए, वो हर एक को बताने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब जसवंत सिंह को मरणोपरांत Maha Vir Chakra से सम्मानित किया गया, जबकि उनकी बटालियन को बैटल ऑनर नूरानांग ये भी मिला था। आज जिस चौकी पर जसवंत सिंह ने युद्ध किया था उसका नाम Jaswantgarh है। इस स्थान पर उनकी बहादुरी का एक स्मारक भी बनाया गया है। अब इनके बारे में अलग एक न्यूज़पेपर है, वहां से जो मुझे मिला, दैनिक जागरण है। बहत्तर घंटे अकेले ही जो चीनी फौजी से लड़ता रहा Uttarakhand का यह जाबाज, भारतीय सेना बाबा जसवंत नाम से इनको सम्मान देती है। बहुत सारी चीजें जो है इनके बारे में लिखा गया। नूरानांग ब्रिज की सुरक्षा के लिए तैनात किए गए थे। अकेले ही पांच एम एम एल एम जी यानी कि लाइट मशीन गन जो है इन्होंने संभाली थी। तीन सौ सैनिक जो यहाँ पर जान जा चुकी थी इनकी, तीन सौ सैनिकों की भ्रम में पड़ गए थे। पांच L L G, L M G जो ये संभाल रहे थे। आज भी इनका बिस्तर लगाया जाता है। तो देखिए बहुत ज़्यादा सम्मान जो है इनको दिया जाता है। उन्नीस साल की एज में ही इन्होंने क्या किया था, भारतीय सेना को ज्वाइन कर लिया था। तो उम्मीद है कि आज का जो ये टॉपिक तो नहीं कहूँगा कि एक इंस्पिरेशनल है कि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, और आपको समझ में आया तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको कैसी लगी ये सब चीज़ें, और ये शेयर करिए ताकि लोगों को बता भी सकें हमारे देश के जो शहीद जवान हैं उनकी कहानी जो हर घर तक भी पहुंचे। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड भी कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कुछ ज़्यादा ही पसंद आएगा तो शेयर भी कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.